हलो गुडीवनिंग नमस्कार कैसे आप सभी में हूं करण चोदरी और आप देख रहे हैं मोवी सिच्छा आईए स्पीसियस यूटूब चैनल गुडीवनिंग तो लॉफ यूज वन्स अगें आई वेलकम आल अप सभी का स्वागर्ता आप सभी के क्लास में अभिनन दने तो क्लास की पूरी पॉलिटी की जान हमारे देश की जान सरवादिक जो पुछे जाते हैं एक्जाम में वो पूछे जाते हैं पॉलिटी में राष्ट्रपती के टॉपिक से तो क्या है राष्ट्रपती में क्यों इंपोर्टेंट है क्यों आपको पढ़ना चाहें इस सारी यानि SANG के बारे में बातचीत करेंगे जब हारत के समदान के 5 में भाग को पढ़ते हैं SANG सरकार के बारे में पढ़ते हैं एक प्रश्ण मनता है यहां से कि SANG सरकार में जो आर्टीकल्स हैं वो कौन से मैं भाग में तो भाग जो 5 है इसमें आप Union Government के बारे में पढ़ोगे और इसमें union government के जो articles आप देखते हो वो आपको 52 से लेकर 101 article तक नज़राते हैं 52 से लेकर 101 के वीच में संग सरकार का यानि संग की सरकार का order है इस 52 से 101 articles को मैं आपको पूरे याद करा दूँगा यानि अभी तक मैं आपको बताओं तो आप लोगों को मैं article 1 से शुरूख गया था 1 से 4 पढ़ा दिया था 5 से मैंने आपको 11 पढ़ा दिया था 12 से लेकर मैंने आपको 35 पढ़ा दिया था और आर्टिकल 51 A.B. मैंने आपको पढ़ा दिया था ये सब आप पढ़ चुके थे अब जो स्टार्टिंग होगी वो आर्टिकल 22 से लेकर 151 के बीच में होगी लेकिन से 22 से लेकर 151 में संग सरकार के कई महत्वपूड चीजे हैं जो आपको पढ़नी पढ़ते हैं आंसर हो गया बाहरत के समयदान की भाग 5 में कितने से कितने आर्टिकल है तो भाग 5 में बामन से लेकर 151 तक क्या आर्टिकल है एक प्रशन आपका ये solve होगी अब मैं संग सरकार की बात करूँ यानि मैं आपके सामने union government की बात करूँ यूनियन government की मैं आपके सामने बात करूँ तो संग सरकार में बाग 5 में जो आर्टिकल हो ने ऐसे ऐसे मारते इसे बामन से लेकर 178 तक आप बात करते हो एक्जेकेटिव की प्रशन मनता है कारेपालिका तो बामन से लेकर 178 तक जो है इसे कारेपालिका के नाम से जानते हैं और कारेपालिका में आपको राष्टपदी नजर आता है उपराष्टपदी नजर आता है प्रधान मंत्री और मंत्री परिशद के बारे में आप इसमें पढ़ते हैं इसके लाब बिधाय का इसको आप बोलते हैं legislature तो संग का जो legislature है इसके जो article है यह 89 से लेकर 123 आर्टिकल तक है इसमें आप जानते हैं आप लोगों को पता होगा इसमें आप संसत के बारे में पढ़ते हैं पालियमेंट है पालियमेंट की बहुत सारे प्रोवीजन हैं इन संग सरकार के बारे में इन सारी चीजों का अध्यन आप इस article बीच में करते हो लाइब नहीं ले पाता हूँ कोई बात नहीं है आप मस तरीका से पढ़िए मुदस तरीका से देखिए अब आता है नियाय पालि से लेकर 151 की बीच में CAG का वर्डन है यानि अगर मैं आपके सामने सिंपल बात करूं कि भाग पांच के आर्टिकल 121 की और भाग पांच को आप तोड़ देते हो इन चार चीजों में नंबर वन तोड़ देते हो आप कार्रेपालिका नंबर दो विदायका नंबर तीन और नंबर चार है आपका CAG अब इंपॉर्डेंट आसपक्ट क्या है अब जो कार्रेपालिका है आज गी क्लास में हम क्या सुरू करेंगे तीन sonong होगे र्रपालिका विदायका और नियापालिका सरकार के मुक्ष्देन तीन एंग होते हैं कार्रेपालिका जो नियमो को का गई नियमों की जाच करती है इसको आप कारणेपालिका की नाम से जानते हो बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है उसको आप वोलते हो एक्जेकीटिव अब कारणेपालिका जो एक्जेकीटिव है यानि मैं संग की कारणेपालिका की बात करूँ तो एक प्रशना आपके साम तो आप यह कह सकते है 22 से लेकर 22 सब्सक्रा आप 12 सरकार के कार्यों के बारे बर्डन करते हो Business of the Government of India इस प्रकार से आर्टिकल्स आपके बटे हुए तो आज का जो टॉपिक के कार्य पा लिकागा उस टॉपिक का नाम क्या है उस टॉपिक का नाम है President देखो प्रशन किदनी प्रकार से बना पहला प्रशन आपके सामने क्या रखा जाएगा चीजों को तोड़ने कोसिस करो सबसे पहला प्रशन आपके सामने क्या बना अगर मैं basic से आपको समझाने कोसिस करो और आपको मैं बताओं कि आप प्रशन को किस प्रकार से समझोगे तो पहला प्रशन आपके सामने क्या बना सबसे पहला प्रशन ये बना कि आप ये समझो कि आप भाग पांच के बारे इमा पढ़ रहे हूachen भाग पांच में कितने आर्रीकल है एक कॉसिन बन गया तो बामन से लेकर 151 में भाग फांच के आर्रीकल है अब यही से प्रश्ण बनता है कि भाग पांच में कार्रेपालिका है संग की कार्रेपालिका में कितने आर्टिकल है यहाँ प्रश्ण बनता है बामन से लेकर 78 संग की विदायका में कितने आर्टिकल है एक प्रश्ण यहाँ से बनता है लेजिसलेचर में कितने आर्टिकल है तो आंसर आता है 79 से लेकर 123 तक एक प्रशन बनता है कि संग की नियाय पालिका में कितने आर्टिकल है तो यहां एक प्रशन बनता है 124 से लेकर 124 से लेकर 147 तक यह कारेपालिका, नियाय पालिका और विदायका ये तीन बॉडीज होगी, कारेपालिका, नेपालिका, विदायका, अभी जो कारेपालिका है, इस कारेपालिका यानि एक्जिकीटिव जो है, जो कारे करती है, इस कारेपालिका का पार्ट कौन है? इसका पार्ट है प्रेसिडेंट, अरे हाँ या ना? तो अब प्रेसिडेंट सजिए के क्वा संवैस कर्या BTS vermagaya को जाते हैं इस प्रकार की video प्रकार चाहिए के की वारत्क सव्षाइव है पोर्म प्रकार को प्रृस्च की अब कितनी चीजह है ereepalika, Neapalika, Vidazeepalika तो भागर 5 की कारेपalika के कितने article है? भागर पाँच की Vidayeaka के कितने article है? और भागर 5 की Neapalika के कितने article है? और कारेपalika का अंग कौने? राष्टरपती है आज आप इस topic के बारे पढ़ेंगे मजे से पढ़िये तो इन चीज़ों को लेकिर याद रखना है बच्चे confuse हो जाते, जो भाव पांच के आर्टिकल पूछ रहा है यह संग की कारे पालिपा की आर्टिकल पूछ रहा है यह राष्ट्रपती की आर्टिकल पूछ रहा है एक-एक parallel में तोडेंगे बारत पांच के आर्टिकल ये है समझ में आया संग की कारेपलिका के आर्टिकल ये है और रास्ट्रपती के आर्टिकल जो है वो ये है तो एक एक पैरलल में आप तोड़ के चलेंगे चीजों को आज हम पढ़ेंगे भारत के रास्ट्रपती के बारे में राष्ट्रपती यानि कि President of India सबसे पहले मैं कुछ बेसिक बात हैं आपको बताऊंगा हमारे सम्दान का अनुच्छित बामन में राष्ट्रपती के बारे में जिक्र किया गया President अनुच्छित बामन में लिखा है कि बारत का एक राष्ट्रपती होंगे एक राष्ट्रपती होंगे they are sell me Ald up President of India अब इसका मतलब क्या हुआ लिखा है they are sell me a President of India sell me a President of India अब इसका मतलब आप क्या समझोगे कि एक भारत में राष्ट्रपती होंगे आपने का जी ठीक है बिलकूल होंगे 100% होगे अब राष्ट पती के पास क्या है राष्ट पती क्यों होगे इसका मीनिंग है कि हमारे कंट्री में जो post of the president है वो कभी back end नहीं होगी हमेशा भारत के राष्ट पती होगा यानि इसका मतलब हुआ कि राष्ट पती के पत पर कोई न कोई हमेशा बैठा ही रहेगा जेहन्द सभी को नमस्कार राष्ट पती का पत कभी खाली नहीं होगा उसके पत पर कोई न कोई हमेशा बैठा रहेगा बारत में राष्ट पती होगा इसका मतलब ही निकलता है कि भाइ बहाई बात में लाश्टपति का द्डगवी खाली नहीं होगा अब यहां से एकटमेंज से निकलती है आप मुझे आंसर दें देखो आप सबी इस बात को जानते हैं कि अगर मैं बहारत की वेवस्ता के बारे में बात करूं इंडिया की ब्यवस्ता के बारे बात करो तो आप मेंसे मैजूरिटी और बच्चों को ये पता है कि भारत में संसदी प्रकार की ब्यवस्ता है कैसी ब्यवस्ता है संसदी ब्यवस्ता है आप इस बात को जानते हैं इंडिया में कैसी फॉर्म है इंडिया में parliamentary form of the government है आप सभी को पता है पार्लिया मेंटरी form of the government जिस भी country में होती है वहाँ पर दो head का provision होता है एक तो आप समझते होंगे एक तो real head होता है जिसको आप बोलते हैं वास्तवीक अध्यच और एक होता है nominal oil इसको आप बोलते हैं नाम अत्रदज और हम लोगों ने जो provision लिया इसका यह हमने ब्रिडेन से लिया तो ब्रिडेन में आपने देखा कि वहाँ पर भी राश्टर पती नहीं है तो ब्रिडेन में कौन है अब ब्रेडेन में आप देखते हो तो ब्रेडेन में आपको राजा नजर आता है ब्रेडेन में राजा है कौन है ब्रेडेन में राजा है वही आप अमेरिका की बात करोगे तो अमेरिका में प्रेजडेंट का पद है क्या पद है Prezident का पद है वहाँ पर आप रास्ट्र पती का पद देखते हो यहां अमेरिका में जो पद है उसे आप केते हो President तो एक बड़ा मौलिक सवाल आपके सामने बनता है एक बड़ा मौलिक सवाल कि इंडिया में parliamentary form of the government है अमेरिका में presidential form of the government है आपको पता है हाँ गुरू जी बिल्कुल ठीक है तो फिर अमेरिका में तो राष्टपती कह सकते हैं लेकिन भारत में से राष्टपती क्यों कहते हैं भारत में राष्टपती के पद को राष्टपती क्यों कहा जाता है एक बड़ा सवाल है आप इसे क्यों राष्टपती कहते हैं यह सबसे बड़ा प्रशना आपके सामने उठना चाहिए कि वाई दे प्रिजेंट ऑफ इंडिया इस कॉल दी प्रिजेंट ऑफ इंडिया आप इसे क्यों कहते हो देखो अगर संसधी प्रकार की वरिस्ता में दो प्रकार की हैड का प्रोविजन है एक जो हैड होता है यारि रियल इसकी बात करूम है एक को आप कहते हैं Head of the government Head of the government ठीक है और एक को आप नाम देते हैं Head of the nation आप क्या नाम देते हैं Head of the nation अब मैं आपसे बेसिक बात पूछूँगा मुझे बताना इसे कहते है राष्ट अध्यच तो ब्रेडेन में और जिन कंट्रीज में पालियमेंटरी फॉपदी गवर्मेंट है वह ऐसे राष्ट अध्यच कहते हैं तो इंडिया में फिर आप क्यों से राष्ट पती कहते हैं कोई बता सकता है सरदार सुरा सिंग जी रपोर्ट पेस की ते उसका नाम क्या था वही तो नाम बता था अकल मैंने आपको रपोर्ट क्लाष麼 देखना क्लास पेस नाम बता दिया था में नन्दलाल मीना जी अब मुझे बताइये क्रेक्ट आंसर कि भारत में राष्टपती को राष्टपती क्यों कहते हैं लेकिर राष्टपती नाम क्यों दिया गया, क्या reason था, इसके बारे में आपको बताओ, कि सुरुवात में भारत में जब हमारे सम्मिदान बन रहा था तो हमने head of the nation नाम कोई परपोज किया था कि भारत में head of the nation होगा इसे आप राष्ट्र अध्यच कहेंगे क्या कहेंगे, राष्ट्र का अध्यच कहेंगे, लेकिन बाद में जो हमारी संग सम्मिदान समित्य थी कौन से समित्य थी, संग सम्मिदान समित्य, यानि इस बात को समझ लेना, हमारे कंट्री में एक संग सम्मिदान समित्य थी, आप लोगों ने प्रस्तुत किया था डॉक्टर श्यामा प्रशाद मुखर जी अब स्यामा प्रशाद मुखर जी ने जो विचार प्रस्तुत किया था इसी विचार को इसी को समिदान सभा के सामने रखा गया और समिदान सभा ने फाइनली पीस अपरेल 1947 को इस बात को स्विकार किया था कि भा स्यामाप्रशाग मुखर जी पूछ लेगा कि बारत में राष्ट पती नाम का पत किस ने दिया mistह्ञ ने राष्ट पती नाम का पत दिया तो 1030 को दिया था संग सम्विदान समिति ने इसका प्रपोजल दिया था जो बाद ने पास प्या पास हुआ और इसका नाम पढ़ गया राष्ट पती नहीं तो आप देखेंगे कि जिन कंट्रीज में संसद्य प्रकार की विवस्ता पाई जाती है जिन कंट्रीज में पालिमेंटरी वोफ दी ग जो ब्रोदेन में और भार्त में राष्टपति का पद है जो आप अमेरिका में अंदिख रहे थो उन को मिक्स करके अपने सम्विदान में ऐड़ कर दिया और दोनई को अग्यं करके अपने संही दान में लेख आए SPM स्यामा प्रशाद मुखर जी सर्फ पेड कोर्स में कब से पढ़ाएंगी पेड कोर्स में पढ़ाएंगी Positive Energy by Rohit जी बस पेड कोर्स में जो है Political Science बाले पढ़ाएंगी Political Science के बैच चल रहा है only ठीक है यह बात समझ में आगी से विद्यारतियों को 30 अगस्त को दिया था नशरम कन्फ्यूज है 30 अपरेल को दिया था 30 अपरेल 1947 को दिया था ठीक है 30 अपरेल 1947 बात समझ में आगी तो यह आपके सामने एक बेसिक प्रशन हो गया कि बारत के राष्टपति को आप राष्टपति कहते हैं अब मैं और क्या समझाओ इसकी बारे में तो बड़ी सिंपल बात समझो राष्टपति को आप लोग क्या कहते हो Head of the Nation कहते है क्या बोलते है Head of the Nation और Head of the Nation का मतलब क्या हुआ कि हमारे कंट्री में राष्टपति कोन है राष्टपति का प्रमूख है तो प्रिश्ण बनेगा कि नहीं बनेगा कि बारत में राष्ट का प्रमुख कौन है तो राष्ट पती है और आर्टिकल बामन साब तोर पर कहता है कि बारत में राष्ट पती होगा अगर कोई पूचे आपसे प्रिश्ण पूचे कि बारत में राष्ट पती का पत कभी खाली नहीं हो सकता हमने उपराष्टपति का प्रोविजन किया है तो ये बात कौन से आर्टिकल में मेंसन है तो आर्टिकल बामन जो है इस बात को आपको बता रहा है कि राष्टपति हमेशा होगा हमेशा इंडिया में प्रिजिन का पोस्ट कभी खाली नहीं होगा ये आर्टिकल बामन आपको बता रहा है और आपको समझा रहा है बात समझ में आ रही है दिल से डिरेक्ट गुष जाता है आपकी वोईस दिल में डिरेक्ट गुष जाती है ऐसा मत कीजिए पहले मन में उता रही है फिर दिल में ले जाईए समझ में बात आ रही है तो ये कुण सा है ये आर्टिकल बामन है अब आर्टिकल 53 क्या कहता है देखो कैसे याद करोगी बामन मतलब सर्वोच हमारी समाज में जो ब्रामबड होते हैं इनका पूजन किया है था हमने बामन कहते है और बामन मतलब सर्वोच इसी प्रकार से हमारे कंट्री में आर्टिक इस आर्टिकल का मीनिंक है इसको ध्यान से समझो यह कहता है कि all executive powers of the union vested in president of India भारत की संपूर कारेपाली का सक्ती राष्ट्रपती में नेत होंगी अब यह कारेपाली का सक्ती का मतलब क्या है यानि यह बोल रहा है कि जितनी भी हमारे country में executive power है इस सारी executive power जो है राष्ट्रपती यानि हमारे country का जो president है उस president में सारी की सारी power क्या होंगी सारी की सारी power नेत होंगी अब राष्ट्रपती इन सक्तियों का प्रियोग आप आगे पढ़ोगे तो आपको नजर आएगा अब जो काररे पालिका सक्ति राष्टमति में नेत है इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये निकला कि भारत में कारे पालिका का अध्यच को ने? ये प्रशन कई बार एक्जाम में पूछा जाता है कि बारत में कार्रेपालिका का अध्यच कोन है ये कार्रेपालिका की सक्ती किसमे नहेत है कार्रेपालिका की सक्ती किसमे नहेत है अब आप लोग क्या करते हैं आप लोग गलत कर देते हैं इस प्रशन को बारत में कार्रेपालिका का जो अध्यक्ष है वो राष्ट्पती है और कार्रेपालिका की जो पौवर है वो राष्ट्पती में नहते अगर प्रशनिया से दो डैमेंसन से पूछा जाता है डैमेंसन नमर वन क्या है डैमेंसन नमर वन प्रशन पूछता है कि बारत में कार्रेपालिका की सक्ति किसमे नहत है एक प्रशनी ये बनेगा कि बारत में कार्रेपालिका की सक्ति किसमे नहत है तो इस question का जो आप answer दोगे वो क्या दोगे इस question का answer आप हमेशा राष्ट पती दोगे President होगे कोई doubt किसी को अगर आपसे यह पूछते हैं कि बारत में वास्तविक कारेपालगा की सकती हो वास्तविक अभी वास्तविक का मतलब होता है रियल इसका मतलब क्या होता है रियल तो रियल में आप यहां पर पी-म लगाते हो अंसर यह बिलकूल करेक्ट है अगर आपसे वास्तविक और नामात्र अलग अलग पूछे तब आप PM और राष्टपद्धी को लगा होगे लेकिन आपसे एक ही प्रिश्न पूछे कि बारत में राष्टपद्धी की सक्ति किसमे नेत है तब आपका जो आंसर होगा वो हमेशा राष्टपदी होगा बारपने कारेपालिका का जो अध्यच्छे वो प्रिश्नेंट आफ इंडिया है आर्टिकल 53 में साथ तोर पे लिखा है लेकिन 53 में एक बात तोर लिखी है जो आप जनरली नहीं पढ़ते हैं वो बात क्या लिखी है बात लिखी है कि राष्टपती अपनी कारेपालिका सक्तियों का प्रियोग स्वे यानि मैं राष्टपती हूँ तो स्वे या अपने अधिनस्तों के माद्यम से करूँगा और मेरी सबोर्डिनेट को ने अधिनस्त को ने? यानि यहाँ पर एक नया ट्रम आप लोग को देखने को मिलेगा कि संपूर कारेपालिका सक्ति राष्टपती में नेत है लेकिन इक सक्ति का प्रियोग वो किसके माद्यम से करेगा तो अपने अधिनस्तों के माद्यम से करेगा अधिनस्तों का मतलब क्या हुआ सब और डीनेट यानि सब और डीनेट के माध्यम से इसका प्रयोग करेगा अब आप पूछें गुरु जी अधिनस्त क्या होता है यह सब और डीनेट क्या होता है तो रास्ट्रपती के सब डीनेट को Article 74 में define किया गया है जिसको आप लोग कहते हो मंत्री परिशद क्या नाम दिया गया है मंत्री परिशद तो जो मंत्री परिशद है न उसके माध्यम से राष्ट्रपति अपनी सक्तियों का प्रयोग करता है लेकिन सक्ति नहेत किसके अंदर है सकती राष्ट्रपती के अंदर ही नहते है समझ में आ रहा है कोई डाउट किसी को कोई डाउट किसी को समझ में आ रहा है यानि ऐसे मान के चलो मैं राष्ट्रपती हूँ यानि आप यह समझो कि मैं राष्ट्रपती हूँ आप ऐसे याद करो मैं कौन हूँ, मैं President of India हूँ अभी मेरा नाम राष्टपति है सबसे पहला basic question जो बच्चे नहीं जानते ये कितावे नहीं explain करती है सबसे प्रत्थन और प्रारंबिक प्रशन ये बनता है कि if I am the President of India This is the very first question अगर मैं भारत का राष्टपति हूँ, मेरा नाम करन है तो मैं राष्टपति क्यों कहा जा रहा हूँ मुझे लोग राष्टपति क्यों कह रहे मैंने आपको बताया कि स्यामा प्रशाद मुखर जी जी परिस्ताव लेकर आये थे और भारत के Head of the Nation का ना हमने राष्टपति कर दिया तो हम इसे राष्टपति कहते है अब सेकिन प्रशन आपके एक्जाम में बनेगा कि राष्टपति कौन है कौन है राष्टपति तो आपने बताया कि राष्टपति हमारे कंट्री में आपने अधिनस्तों के माध्यम से करता है सबोडिनेट कोन है सबोडिनेट है मंत्री परशन यह कब पढ़ेंगे यह पढ़ोगे आपने आपकल 74 में अभी तक यह बास समझ में आई अभी तक टॉपिक कमर आया सर्फ पब्लिक इंविस्टिशन ऑप्शन के ओनलाइन क्लाज दिया जाता है क्या प्लीज सर बताईए हमारी टीम आपके सामने रिस्पॉंस कर रही है चलो कोई डाउट किसी विद्यार्थी को इसमें कोई डाउट एकदम खुल के बताओ सर कॉंसेप समझ में नहीं आया बात समझ में नहीं आई प्रोपरली बताओ देखो हमारी कंट्री में क्या है पालियमेंटरी फॉर्वववदी गवर्मेंट है और parliamentary reform the government में राष्ट्रपती को नामात्र का अध्यच बना जाता है अब यहां से मेंस की डारेक्षिन निकलेगी कि राष्ट्रपती नामात्र का अध्यच क्यों है क्योंकि एक किसी भी parliamentary reform the country में जो real power है वो PM के पास होती है और PM जनता के द्वारा चुना गया एक real representative होता है और president जो होता है वो nominal होता है तो parliamentary reform the government इस प्रकार से balance करके बनाई गई है कि जहां president के पास power नहीं होती है प्रदान मंत्री के पास power होती है तो यह इस model को अपनाते हुए हमने parliamentary reform the government को लिया और प्रदान मंत्री को सारी के सारी power हमने दे दी राष्ट पद्धी के बाद सक्तिया नहीं है राष्ट पद्धी अपनी सक्तियों को nominal रूप में यूज़ करते है वो राष्ट अध्यचे और राष्ट पद्धी को आप प्रथम नागरिक के नाम से भी जानते हो एक प्रश्ण बनता एक्जाम में कि बारत में प्रथम नागरिक कोन है ये बहुत अच्छा प्रश्ण है और कई बार आपके एक्जाम में बनता है कि who is the first citizen of India बारत का प्रथम नागरिक कोन है प्रथम नागरिक का मतलब होता है first citizen of India वो कोन है तो बारत का प्रथम नागरिक कोन होगा बारत का प्रिथम नागरिक होगा प्रिश्टेंट कभी भी इस प्रिशन का उत्तर गलतना करें बारत का प्रिथम नागरिक कौन है राष्ट्रपती बारत की प्रिथम मेला राष्ट्रपती की पत्नी और प्रिथम नागरिक बारत का राष्ट्रपती अब ये आप कहानी समझ चुके कि राश्ट्पती कौन होता है और राश्ट्पती के पास कौन जे सक्ती नेत होती है वो सक्तियों का प्रेविश के माद्यम से करता है समझ में आ रहा है हां तक सभी को कोई डाउट किसी को नहीं है न? नहीं है न? correct प्यारे बच्चों अब एक नहीं बात आती है कि राश्ट्पती कोई बनेगा कैसे आपने का करन सर आप राश्ट्पती हो मैंने का जी बिल्कुल मैं ही राश्ट्पती हूँ अब इतने अच्छे पद जिसके पास इतनी सारी चीज़ें उस पद की युग गिता क्या है यानि कैसे आप राश्ट्पती बनोगे तो आप सोच के देखिए अगर मैं आपसे कहूँ कि आप बन जाए प्रेजिडेंट आफ इंडिया तो आप कैसे बनेंगे आप राश्ट्पती कैसे बनेंगे आपके पास क्या ऐसी युग गिता होनी चाहिए कि आप भी बोलो मैं भी चलूँगा बड़ी से लंबी गाडी में मैं भी चलूँगा गोडे रतवाली गाडी में मैं भी गोड़े पर जाके बैटोंगा मुझे भी लोग सल्यूट करेंगे मुझे भी कहेंगे प्रिजिदेंट पदार रही है बग्गी निकल रही है तो ये जो प्रोविजन है कैसे आप राष्टपती कैसे बनोगे इसकी योग गिता है और हमारे सम्मिदान ने आप जब पढ़ोगे तो आर्टिकल 58 में राष्टपती के पद की योग गिताओं के बारे में उवर्ण कर रहा है अरच्चेद 58 को आप जब पढ़ोगे तो आर्टिकल 58 जो है ये क्वालिफिकेशन पर दी पोस्ट ऑप प्रिसिडेंट ये क्वालिफिकेशन फोर दी पोस्ट ऑप प्रिसिडेंट एक बार आप लोग जान लेंगे तो मेरा मनना है कि आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि राष्टपती के पद की योग गिता है क्या क्या है राष्टपती के पद की योग गिता है क्या क्या योग गिता है सबसे पहली योग गिता राश्टपदी के पद्गी है कि आप भारत के नागरिक होने चाहिए इसी पर बच्ची भारत नहीं confused You must be citizen of India अब आप बोलोगे सर यह क्या है बाई देखो इसका मतलब है कि आप भारत के नागरिक हो और आपको भी नहीं बाग पढ़ाई होगी कि भारत के नागरिक होने का मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि आपका जनम भारत में हुआ हो इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि बाई वर्थ आप भारत के नागरिक हो ऐसी कोई requirement नहीं है आप बस वारत के नागरिक होने चाहिए इस प्रस्ट मनता है कि भारत में राष्ट्रपद्धी बनने की योगी था जनम से वारत का नागरिक हो बिल्कुल नहीं है भारत के नागरिक हो और 1955 के अधने में आपने पढ़ा था तो पांच तरीकेते बारत के नागरिक बनने की आप किसी को पंजी करा लो आप भुबाग को मिला दो सरकार आपको खुद दे दे तीक है आपका जनम हो जाए आपके पुरोजों का जनम हो जाए तो पांच प्रकार से आप बारत के नागरिक बन सकते हो भाई आप कहीं भी पैदा होगयों, आप कोई फर्ट नी पड़ता। आप भारत के नागरिक होने चेहें ये बात important है, अमेरिका में क्या है वाह पर जनम हुआ हो, हमारे कंट्री नो बोला कोई बात नहीं है हमारे कंट्री के बोड़ा कोई बात नहीं है हमारे देश में आप कहीं भी रहे हमारे कंट्री माग राश्ट्रपदी बन जाओ बस आप बारत के नागरे को ने चाहिए यह हमारे कंट्री का प्रोविजन है वो 35 वर्ष की आयू पूरी कर चुका हो He must have completed age of 35 year इसका मतलब समझना अब age of 35 year कौन सी age है तो यह प्रश्ट्र कभी कभी exam में बनता है कि राश्ट्र पती की अनुच्छ दठामन में कौन सी age बताई गी है minimum age या maximum age आप बताओ यह minimum या maximum राश्ट्र पती की minimum यानि नियूनतम उम्र बताई गी है कि उसकी उम्र कम से कम 35 साल होनी चाहिए अधिकतम उम्र की चर्चा नहीं है प्रश्ट मन जाता है कि अनुच्छ दठामन में होगी बिटा पुझा मिसना कल से होगी तो यह इंसना लो कल से होगी पूरी की पूरी ठीक है चलिए मैंने क्या बोला मैंने बोला आप लोगों से और कल से होगी कल से लंबी भी होगी हो उसका एक फॉर्मेट टैयार हुआ है मैंने क्या बोला मैंने बोला आपको सिंपल सी चीज कि राष्टर पती जो है 35 साल के अभी पूरी कर चुका हो यह मिनियो मेज है यह मेजिमेज नहीं है कि आपकी बाइसा उमर आपकी हो गई आपकी उमर 45 साल है 70 साल है, 80 साल है आप 100 साल के क्यों ना हो आप बिल्कुल मरने वाले क्यों ना हो आप क्यों मरे कोई और मुलिख आप एकदम सहीयाँ पर क्यों ना बेटे हो तब भी आप भारत के राष्टपती बन सकते हैं यानि अभी तक अगर उम्मीद है हमारे देश के एक बहुत बुजुर्ग नेता स्री लाल किष्णा आणवाणी जी भी है न अगर उम्मीद है तो राष्टपती बन सकते थे अब तक बन सकते थे तो राष्टपती की अनुच्छे दठावन में कौन सी एज उम्मर का जिकर किया गया है अधिकतम उम्मर नियूंतम उम्मर दोनो या इनमें से कोई नहीं तो अंसर क्या होगा आपका नियूंतम उम्मर का जिकर किया गया है इस प्रकार के प्रिष्ण आपके एक्जाम में बन जाते हैं इनको बेसिक प्रकार से आप याद रखोगे और समझ लोगे लोगसभा सदस्य बनने की युग गिता होनी चाहिए यह बहुत important pointer कई बार बच्चे मुझे फॉन करके पूछते हैं या बच्चे कन्फूज रहते हैं उनको लगता है कि राष्टपती लोगसभा का मेंबर होना चाहिए ऐसा बिलकूल नहीं है आप जो आर्टिकल उनुसर पढ़ोगे साब तोर में इस बाग को मना करता है आप लोगसभा के मेंबर नहीं होने चाहिए आप के पास योग गिता होनी चाहिए जैसे कि आप सबोच करो अब भाई कोई लड़की आप से कहे कि आप में मेरे पती बनने की सारी योग गिता है अब पती बनने की सारी योग गिता है जोसर लोचा हो गया मेरे भाई लोचा पता है क्या रास्टपती की उम्र को आप छोड़ दो बाकि जो भी लोगसवा के सदस्य बनने की युग गिताएं है रेपरजनेटर पीपुल एक्ट यानि जन परतिन दिने में 1901 क्यामन की अनुसार उन सारी युग गिताओं को आप भारत के रास्टपती की पता पर फॉलो करोगे तब ही आप भारत के रास्टपती का चुनाव लड़ पाओगे अधरवाज आप चुनाव नहीं लड़ पाओगे यानि बहुत सिंपल सा प्रोविजन है कि लोगसवा के सदस्य बनने की आपकी कंडिशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए उम्र को छोड़कर उम्र या 30 साल है वा 25 साल है बाकि सारे काम आपके उपर कोई क्रिमिनल एक्टिविटी ने इंवाल्व हो आपने किसी मेला के साथ कोई बलात कर या जगड़ना नहीं की हो आप कोई SCST अडरोशिटीज एक्ट में कभी जेल नहीं गए हो ऐसे बहुत सारे प्रोविजन जो लोगसवा के सदस्य बनने की युगिता है उन सारी युगिताओं को आप क्वालिफाई करते हैं लाब के पद को मोलते ओफिस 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 ओफि बन जाओगे आप MLA है MPA कुछ भी है तो कोई फरक नी पड़ता लेकिन हर प्रकार की सरकारी नौकरी लाव के पद की बात करती है हर प्रकार की सरकारी नौकरी बताती है कि आप लाव के पद हो तो आपको पहले सरकारी नौकरी छोड़नी पड़ेगी तो आप राश्ट्रपदी के चुनाव लड़ोगे अगर आप MP, MLA तो आपको छोड़ने की आवसकता नहीं है तो आप तब छोड़ोगे जब आप राश्ट्रपदी पत की सपत लोगे यहाँ आपको पहली छोड़ देनी पड़ेगी यह इसकी बेसिक युगिता है यह बड़ी सिंपल सी बात इसमें कही गई है मुझे लगता है आपकी समझ में आगया का पॉइंट आप लोग समझ गयोंगे बोलो हाँ या ना संगीता कुमारी कहरी यस सर ठीक है आया, पॉइंट समझ में आया लोग लो, आर्टिकल 58 आपने पड़ा आर्टिकल 69 भी राष्टर पती के बारे में युगिता ही बताता है लेकिन यहाँ पर जो सब्द यूज हुआ है यह हुआ है, कंडिशन आप दी आफिस कंडिशन आप दी प्रेसिडेंट आफिस आप मुझे पूछोगे सर यह क्या है तो इसे कहते है राष्टर पती के पद की सर्त है आपने क्या नाम दिया इसको नाम दिया राष्टर पती के पद की सर्त है राष्टर पती के पद की सर्त है कंडिशन आप दी प्रेसिडेंट आफिस ये आर्टिकल उनुसर्ट में डिफाइन है उनुसर्ट में इसके पद की कुछ सर्थ दी गई है अब वो सर्थ है क्या है उनको भी जहां से समझेंगे वो भी आप वो भी होनी चाहिए तब जाग्या आश्ट्रपती बनते हो अब वो सर्थ है क्या है इसको जहां से समझेंगे पहली सर्थ गया है कि किसी भी सदन का, अब यहां लिखाए किसी भी सदन का मेंबर ना हो, किसी भी सदन का, अब इसका मतलब गया हुआ, इसमें जो सदन कौन से कौन से आते हैं, इसमें एक तो आता आपकी लोकसवा, कि आप लोकसवा के मेंबर ना हो, एक आता आपकी राज् कि आप ने क्या देखा simple बारसा में आपने ये देखा कि ना तु आप संसत के मेंबर उनने चाहिए किसी भी विहा उस के और आप राज्य विधान मंदल के मेंबर हुनने चाहिए किसी भी हास के इन दौनों में से किसी भी सदन के आपको member होना जरूरी नहीं है आपको यहां यहां नहीं होना चाहिए You must not be member of either house of the parliament Must not be आपको must not आपको होना नहीं चाहिए किसी भी कीमत पे आप किसी भी सदन के member नहीं होने चाहिए बात समझ मारी है अगर election हार जाता है तो क्या लाव का पद को उन्हें पराप कर सकता है यह फिर उन्हें हमेशा के लिए छोड़ देना पड़ेगा हमेशा के लिए छोड़ देना पड़ेगा इसे कहते है VRS नहीं आप क्या करते हो आप अपने नौकरी से चाग पत्र लेते हो इसे कहते है VRS तो VRS आप ले लोगे तो आपको छोड़ देना पड़ेगा तो किसी भी किसी भी house का आप member नहीं होने चीए ये पहली योगिता है second योगिता क्या है second योगिता वो simple सी योगिता है जो आपको simple भासा में बताती है कि आपको लाव के पद पर ना हो लाव के पद पर ना हो पद पर ना हो तो दो जगे क्यों define है देखो यहां लिखा है office of the profit और वहां पर भी लिखा है office of the profit दोनों में अंतर यह है कि वहां चुनाव लड़ने से पहले की बात है और यहां चुनाव लड़ने से बाद की बात है यारी आपने election लड़ लिया, आप चुनाप जीत गे, तो सपत गिरहर्ण करने से पहले आपको ये चीजे छोड़नी पड़ेंगी, सर महला को सिंदूर बढ़ने का अधिकार किस article में आता है, बेटा महला को सिंदूर बढ़ने का अधिकार आटिकल 21 में भी आता है, और article आप से देखोगे एक प्रकार से तो यह पहला का आर्टिकल 25 में भी यह राइट है धार्मिक अधिकार है उनको लगता है कि हमारे धर्म का अधिकार है तो इसको पूरा करते है ठीक है चलिए तो यहां पर लिखा है कि वो लाब के पदपर ना हो कि must not hold office of the profit लाब के पदपर ना हो पागल दिवाले तो उपर ही था तीसरी चीज़ सबसे इंपोर्टन जो चीज़ है जो बच्चे एक सर गलती करते है आर्टिकल 69 के बारे में कि आप लोग पढ़ते ही कि रास्ट्रपती को और क्या मिलता है तो जो नम्मर तीन है इस पर प्रश्टिक्टिक है और चौति चीज़ आप विसेज गलती करते हो आप लोग को बिल्कुल पता नहीं होता कि रास्ट्रपती की जो वेतन है वेतन जिसे पर लब्दी केए वेतन सब मिलेगा राष्ट पति को वेतन भी मिलेगा अब इन दौनों चीज़ें के बारे में बात करते हैं दौनों चीज़ें क्या है इनके बारे में बात करते हैं यह आपकी समझ में आगया किसी भी सदन का मेंबर में होना चाहिए किसी भी सदन का लाग की पत्वर नहीं होना इसको आप लोग बोलते है प्रेसिडेंट हाउस, क्या बोलते है मेरे प्यारे बच्चों, प्रेसिडेंट हाउस, राष्ट्रपती बिना किराय के, बिना किराया मतलब है, बिना किराय के राष्ट्रपती बवन में निवास करेगा, उसे कोई रोक नहीं सकता, यानि फ्री का, क कहां पर है राश्टपती बवन में कौन सी कौन सी चीज़े इसके बारे में थोड़ी से जानकारी में आपको देता हूँ तो क्लास है थोड़ी हटके है पर आपको मज़ा आएगा तोस्वी आदब जी बिल्कुल बढ़िया सेलरी पर टेक्स भी नहीं लगेगा कैसर वह भी इ इसको दिल्ली में इस्तित है अगर प्रशन आप से पूछता है कि राश्टपती बवन क्या है इसके बारे में कुछ रोचक जानकारी में आपको देता हूँ राश्टपती बवन कहां इस्तित है अगर को पूछे तो कहां इस्तित है दिल्ली में आप लोग कहते राय सीना हि राए सीना हिल जो है न अरावली पाडियों की एक हिल्स है तो आप इसे कहते है राए सीना हिल्स एक जगह पढ़ती है राए सीना हिल्स जहां थोड़ी उचा ही है दिल्ली में तो राए सीना जो हिल है न यह राए सीना गाउं है जनरली यहां पर एक गाउं था जिसको बोलते राय सीना गाओं मैं राश्पदी ववन जब गया था तो इसके बारे बहुत कुछ पढ़के आया था इसको बोलते राय सीना गाओं इसी राई सीना गाउ में राई सीना हिल्स पर 911 में जब भारत की राजदानी दिल्ली बनी तौ। भारत के रास्पती तो नहीं थे तब तो वा करता था वाय सराय तो 1912 में जब दिल्ली राजदानी बनी 1911 में जब धेली बनी भारत की राजदानी तो 1912 में 1912 में जो वाय सराय था उस समय का वाय सराय हुआ करता था वो इसी में रहा था, तो इसी को आप लोग क्या नाम दिये, बाद में इसको नाम दे दिये, राष्ट्पती बवन, इसका निरमार किया था, ल्यूटिन ने, एक कोशन बनता है, कि राष्ट्पती बवन का निरमार किस ने किया था, ल्यूटिन ने इसका निरमार किया था, इ है आपर वायसराय आये और 1947 47 तक रहा पर 57 से लेकर आप देहो कि पचास तक जो है कि भारत की रास्टपती उसमें रहें जो भी वाइसराय बाद 높ना उसे निवास या कि लावास भारत की रास्टपती के जो आवास कि दो प्रकार की आवास होते एक ग्रीषmee काली नावास और एक होता है सीत काली नावास यानि थोड़ी सी जानकारी मैं आपको और देता हूँ एक प्रसने एक बच्चे ने पूछा था अकसर बच्चे पूछ लेते हैं के सार इसमें कितने कमरे हैं हैं किया क्या है तो राष्टपथी बच्चे पढ़ागे तो याद रखना प्रेशिदेंट हाउस राष्टपथी बबन में तीनसौच ज़ाली सकंरए कितने कि राष्टपती बनगे अब 340 कमरों के घर में बिंदास तरीका से रहू आपका घर है आप जाहें जैसे रहू कि रश्ञा कभी को बनता है रश्टपती के आवास तो इसमें दो प्रोविजन वारत में राश्टपती आवास होता है यह यह दो प्रकार का आवास होता एक आवास आप लोगों ने पढ़ा होगा इसको आप बोलते हैं Greece Macalin आवास Greece Macalin कौनसा आवाला? Greece Macalin Greece Macalin का मतलब है extremely summer the summer का जो आवास है प्रेजडend का वो अलग है और दूसरा है winter इसको आप बोलते हैं winter यानि सीत कालीन कौनसा है? सीत कालीन तो दो इसके आवास है सीत कालीन और मिंटर कालीन जो सीत कालीन जो ग्रीस में कालीन आवास है राश्ट पतिगा वो हिमाचल परदेश की सिमिला में पढ़ता है अगर प्रशन आप से पूछ ले कि ये कहां पढ़ता है तो हिमाचल सिमिला माचल सिमिला में जगे पढ़ती है धनवरा सिमिला में एक दगे पढ़ती है जिसका नाम है धनवरा तो धनवरा में इसका ग्रीस कालिन आवास है यह काफी फिमस जगे धनवरा और यहाँ पर राष्ट्पती मई एंड जून में इसी जगे पर निवास करते हैं दरोपदी मरमूजी इस जगे पर निवास करेंगी धन्वरा कौन सी जगे धन्वरा यह बहुत ही फेमस जगे इसको आप याद रखेंगे सीत कालीन जो है विंटर सेशन जहां गर्मियों में सीत कालीन चलियाते हैं तो यह है है धराबाद कहा है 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 धराबाद अभी सर्दियां पढ़ रही है है धराबाद में तेलंगाना पर तेलंगाना इस टेट है इसमें है धराबाद में एक जगे पढ़ती है इसमें आप ल राष्ट्रपति निलियम और निलियम का मतलब होता है आवास ठीक है राष्ट्रपति निलियम तो यह सर्दीक है यानि विंटर का है और गर्मी का है और बाकी समय पर कहां रहते हैं तो बाकी समय पर आपको पता है दिल्ली में रहते हैं तो यह तीन प्रकास के राष्ट्रपत केले नहीं रेते, उनके साथ पूरी पलतन रहती है राश्ट्पत्ति सचवाल होता है, सेकरड रेत होता है 340 को राश्ट्पत्ति कहाँ से रहेंगे कोई विदेश का आता है वो भी उसमें रुखता है बहुत सारी चीजे है स्क्रिन्सओर ले ना है प्लीज ले लिजे स्क्रीन सोर ले लिजे भाई कमलेस कुमार चुकला जे ले लिजे धन बरा ले लिजे तो तब तो तीन जगे आवास है येस तीन जगे आवास है राश्टपती का जो आवास है वो तीन जगे है आप लोग पढ़ते नहीं हो किताबों में generally आपको मिलेगा नहीं किताबों में यह सब चीज़ें आपको नहीं मिलती हैं यह आपको मैं बता दे रहाँ क्योंकि आप मेरी class में थोड़ा out of syllabus भी पढ़ते हो तो यह अलग से मैं आपको बता रहाँ यह आपको generally books में नहीं मिलती जानकारी आप ही मैनस से चीज़ आपको जाननी पढ़ती हैं कि राश्टपती कहां का रहते हैं तो मुझे लगता है राश्टपती बवन के बारे में पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी अब एक प्रस्ण और आता है राश्टपती के वेतन को लिख रहाँ राश्टपती का वेतन कितना है राश्टपती का वेतन है यह 5 लाक रुपे सबसे पहले आप सब्द पढ़ेंगे राश्टपती का वेतन है यह कौन से आर्टिकल में तो आर्टिकल 69 में ही तो इसका वेतन है और 69 में ही इसका आवास है इन दौणों चीजों के बारे specialty पर याद रखेंगे अब मैं वेतन के बारे में बात करूँ कि राष्टपती को कितना वेतन मिलता है तो पहली बात तो इस वेतन नहीं कहते राष्टपती को कभी भी salary नहीं मिलती आप लोग बहुत गलत सब्दगा प्रयोग करते हो राष्ट पत्दी को न तो वेतन मिलता है और ना ही राष्ट पत्दी को सेलरी मिलती है अगर प्रशन पूछ ले कि बारत के राष्ट पत्दी को निमलिखित में से क्या दिया जाता है पार्थ की राष्टपती उनिम लिखित में से क्या दिया जाता है अगर प्रशन आपके एक्जाम में पूछ ले तो आप क्या आंसर देंगे तो इसे बोलते उपलब दियां क्या बोलते उपलब दियां क्या बोलते उपलब दियां राश्तपती को क्या दिये जयता है? उपड़दियां ठीके! उपड़दियां परलबदियां जिसका आप छोग उन्हें नाम सुना होगा इसे काहते हैं Ematching क्या काहते है Emconfidence का चानते है उपलबदियां रे परलबदियां भीलकुल बोट बढ़ी है इममो-lue-ments अंगरेजी में नाम कह रो Is इससे का लगे शिचाने मे इम्डी में जो फ्रहूथ तो राष्ट पती की उप लबदियां यह है तो इसे कभी वेतर नाम नहीं दिया था राष्ट पती को उप लबदी कितनी मिलती है 5 लाक रुपे महीना 5 लाक मंतली यह बहुत ही प्यारा परश्णे एक टैक्स इस पर लगता है लगसे पांच लाक रुपे इसकी basic salary है राष्ट बद्टे मतलब allowances allowances राश्टपती को अलग से मिलते हैं यह क्या यह तो इसको मिलती है उपलब्दियां पांच लागर पे और भत्ते भी अलग से मिलते हैं कम नहीं होती कम नहीं होती राष्ट्रपती के कारेकाल के दोरान ये कभी कम नहीं होती कुछ बच्चे पूछते हैं कि आपातकाल में तो याद रहे आपातकाल में दूसरी चीज याद रहे वित्ति आपातकाल में किसी भी प्रकार का आपातकालो वित्य अपात कालो किसी में भी राश्टपती का जो work प्रेशिडंट की जो salary है क्या नहीं होती कम नहीं होती प्रिशन बन जाता है कि अभी को भी exam में कि राश्टपती का जो वेतन है जो क्या इसके पधाबदी में कम हो सकता है तो बिल्कुल पदापदी में कम नी हो सकता, बिल्कुल भी कम नी हो सकता, इतना ही रहता है, असोग जी आ रही है किताब, तो ये कभी कम नी होता, ये हमेशा 5 लाक रुपी रहता है, सर एक सवाल है आपसे, बिल्कुल पूछना आप सवाल, अभी मैं इस क्लास को बस यहीं प आप्से नमबर थर्ड, आप्से से एंड, पर्क्स, आप्से समने फोर्थ, आप्से एमोलिट्स, तो उत्तर होगा आपका आपका बहते और उपलब्दियां, याद रखना इस बात को, कभी राष्टप्दी को वेतर नहीं मिलता, वेतर नहीं किस बात का मिलेगा यार? ऐसे ही बहुत से बच्चों में confusion है ऐसे attorney general है तो attorney general को भी बेतर नहीं मिलता लास्पदी का भी बेतर नहीं है इसको उपलग्दियां कहते है इस काम को करने के उपलख्ष में आपको ये उपलग्दियां दी जा रही है आप मेरी बात को समझ रहे कि नहीं समझ रहे असोग जी जल्दी किताब आरी आप गवड़ाई है मत रास्ट्पदी बहवन मिला लाव का पद नहीं है और ये सदस्य नहीं होना चाहिए ये सारी बात आर्टिकल 59 में defined है अब जो अगला topic है कि अब मेरी बारे में आपने क्या जाना कि मैं कौन हूँ RASHTRAPATI मेरा नाम कैसे बना आप जानगे मेरे इंदर क्या सकती है मुझे RASHTRAPATI बनने की योग गिता क्या है ये भी आप जानगे RASHTRAPATI कैसे बनूँगा यानि राष्टपती में क्या मुझे मिलेगा ये भी मैं जान गया अब सबसे इंपोर्टेंट जो चीज है वो क्या है सबसे इंपोर्टेंट चीज है बिटा कि मुझे राष्टपती बनने के लिए क्या करना होगा तो राष्टपती का निर्वाचन जो है अच्छे से लिखा जाए राष्टपदी निर्वाचन जो है ठीक से लिखें अब एक बच्ची पुझरी साथ यह बताईए किताब हमें लिखा रहता है बेतन बेटा किताब हैं तो 90% गलत है मैं आपको बता रहा हूँ मेरे पास दिन में बीसों ऐसे विद्यार्थी हैं या दोस्त हैं, मित्रें या पबलीक इसन से जो किताब लेकर आते हैं कि हमारी किताब को रिक्मेंड कर दो यानि दिन में तो नहीं लेकर महिने में 20 साल में तो कम से कम आते हैं और मैंने किसी भी किताब में इतनी गलतियां मिलती हैं कि पूछो मत और जब मैं बात करता हूं उनके राइटर से वो कहते हैं अरे सर इन चीज़ों पर थोड़ना ध्यान दिया जाता है आप बेतल लिखेंगे उपलब्दिया लिखेंगे लोग इन गलतियों को इग्नोर करते हैं क्योंकि वो इनको बहुत बेसिक गलती मानते हैं उनका कहना है कि सब गलतिया नहीं है उनका कहना है कि ये सब गलतिया नहीं है इतनी सुद्धता से पढ़ाई नहीं करनी चाहिए उनका कहना यह है तो मैंने वैसे ये कहा यार एक बात बताओ चीनी में मिलावट, बूरे में मिलावट घी में मिलावट, डाला में मिलावट सरसों के तेल में मिलावट, डाल में मिलावट पढ़ाई में मिलावट पढ़ाई में मिलावट है यह बहुत बड़ा कारण है कि पढ़ाई में भी मिलावट है और जब आप मिलावट का खाना खाने लगते हो तो आपको मिलावट रहेत खाना जब दिया जाएगा आपको नहीं पचेगा ऐसा एक biological structure बन जाता है आपके body का वैसी आपके दिमाग कभी बन जाता है जो दिन मैंने आपको बताया था कि लोकसभा के सदस्यों के रिक्तम संग्या 500 वामन है सभी 550 550 ऐसा होगा कि आपका दिमाग अब गलत information को इतना feed कर लेगा कि आप सही information दे नहीं पाएंगे और ये कारण भी है एक्जाम में प्रश्णया से नहीं पूछे आते एक्जाम में में बेतर लिख देते हैं वो लोग लेकिन सम्मिदान को जब आप असली में पढ़ोगे तो आप वेतन सब्द का प्रयोग नहीं है वहाँ पर लद्दियां उप लद्दियां नाम के सब्द का प्रयोग है वह वेतन सब के अपका कोई प्रोग नहीं है मेरी किताब आएगी पुर्दुनिया की मतलब यह साथ ऐसा नहीं है एक्जामपल दे सकते हैं देखो बेरेक्ट जो होती है न इसमें राइटर की आवसकता नहीं है मैं आपको बेरेक्ट विजवा देता हूँ हमारे टेलिग्राम चैनल पर सच करना बेरेक्ट होगा बेरेक्ट उमने बीपेसी भाई करणसर में बेजा है और हमारे दूसरे जीपेसी भीजवा करणसर में है इसको राइटर नहीं होता इसका यह बारत सरकार की होती है बारत सरकार इसे पब्लिस करती है इसका unique publication नहीं, किसी का कोई और publication होगा, the law book होगा, the law house होगा, या किसी का कोई और होगा, यह भारत सरकार की है, कोई इसका writer नहीं होता, यानि आप भारत सरकार का bare act आप देखोगे, तो भारत सरकार की जो website है, उस पर आपको भारत का संभिदान देखने को मिल जाता है, constitution of India, यानि इसमें कोई ऐसे चीज नहीं है कि आपको इसके लिए स्पेसिफिकली आपको कोई के राइटर के लिए नहीं है पीम बक्सी की आती है लेकिन पीम बक्सी ने भी कुछ नहीं कर रहा तो मेरा मानना है कि आप सम्मिधान का आप और जीनल वर्जन खरीदें और जीनल किताब लेकिन मार्केट में चले जाएं यह ज्यान दें के सम्मिधान संसुदन अपडेटेड़ हो इसे क्या होगा लेटेस्ट है पुराना वाल आपको पगड़ा थे उन्नीस का तो आप कोसिस करना कि आप लास्टर जाकि चेक कर ल यह हमारा G.S.Bit करन चोदरी हमारा यहां देखोगी तो मैंने बेरिक्ट दलवा दिया यह बेरिक्ट अभी जल गया है यहांपर यह बेरिक्ट खोड रहा है तो यह सब्सक्राइब आप इस ब्रेख को यहां से पढ़े है आ आराम से पढ़ें देखो दल गया इसको ऐसे करक करो इसमें लिखा है भारत का सम्मिदान असोग शपा है उन्नीस तक आई जब पुराना हो गया ठीक है लेकिन आप इसे ले लेंगे अब देखो अभी वाले प्रश्ण को देखेंगे इसमें तो आर्टिकल बामन पर चलो चल आर्टिकल बामन पर चलोगे तो देखो पट पु यहां मनना कि कोई भी टीजे जब पड़ाता है तो जनरली वो बेल Mina के बाद उनको बेर एक्त इमपॉर्टेंट लगता है और सभी बेर एक्त से पढ़ाना पसंद करते maggating एक लेवल के बाद यह देखो मैं आपको दिखा दिता ऊउँ एक सुदों चल रहा है है यह देखो आप पढ़ो, यहां पर कुछ देख रहे हूँ आप, यह क्या लिखा है, मौलिक कर्टब्वी और मौलिक कर्टब्वियों के बाद आप जानते है क्या हैगा, राश्टापति यहां लेखा अर्टीकल 22 लिखा है कि नहीं लेखा आर्टिकल बामन बारत का राष्टपती आर्टिकल त्रेपन ठीक है ऐसे ही देखो आर्टिकल चोवन ऐसी हमने बात करी थी आर्टिकल उनसट के बारे में तो आर्टिकल उनसट भी आपको यहां नजर आएगा 59 देखो 59 मैं आपको दिखाता हूँ अभी यह देखो 58 और यहां देखो 59 यहां देखो क्या क्या लिखा है राष्ट्रपती कोई लाव का पद्धारन नहीं करेगा देखो पेने बताया था कि नहीं बताया था भी लिखा है कि नहीं लिखा है लिखा है राष्ट्रपती बिना किराय के अपने सास की निवास अपयोग करेगा राष्ट्रपती की उपलब्दिया वत्ते पदावदी के दोरान और भत्ते पदावदी के दोरान कम नहीं की जाएंगे यह सब्द का प्रयोग है यही मैंने आपको भी पढ़ाया था इसमें कह यह लिखा है इसमें वेतन, रास्त्रपती की उपलब्दियां और बत्ते, तो यह वेतन है, और मैं इसको इतना, यह वेतन सब्द का प्रयोग नहीं है, और मैं इसको इतना dynamically यूज करता हूँ, बेरेक्ट को, कि प्रशन किसी प्रकार से बन जाए, जब मैंने आपको अनुच् सदन का मेंबर नहीं, दो नमबर लाग का पद नहीं, तीन नमबर राश्त्रपती बवन, और चान नमबर क्या वेतन, तो जिस प्रकार से वेरेक्ट को आप पढ़ रहे हो, उसी according अगर आप उपनी study करते हो, तो बहुत मजबूत study हो जाती है, और बहुत से चीजों का आप नहीं सर, WhatsApp group में बेज दीजेगा, पिरट पलीज सर, आपकी किताब का अवारी मार्केट में, नंदलाज मीना बहुत जल्दी आ रही है, मुश्किल 10-12 दिल लगेंगे, आप टेलिग्राम को जोइन कर लिजिए, पड़ापड से, तो आज की क्लास में कुछ प्रिश्ने, इन आज सा बारती घरतंतर का प्रमुक है, बारती घरतंतर का प्रमुक कोन है, विज अवगें इस बारे में बात करूंगा, उनके सचवाले को जाता है, ठीक है, quality जनो, मतलब, सर मुझे आप pieces बना दीजे, आपका मांग दसन चाहिए, प्लीज टेम नहीं मिलता है, आपको एसे आदव जी प्लीज आप कॉंटेट कर लिजी अमारे नंबर पर मैं आपसे बात कर लोगा टेंशन मतले मेरे भाई यहां देख आंसर क्या होगा भारत का राश्टपती समझ में आया अगला प्रशना बारत के राश्टपती अपनी सक्तियों का प्रहोग कैसे करते हैं अब बताओ इंडिया एक्सराइज पॉवर भाई आटिकल त्रेपन में मैंने अभी पढ़ाया था आंसर क्या होगा आंसर क्या होगा आई रेल्वे गुरुप डी के रेजल्ट की बारे में जानकारी मुझे नहीं कब आएगा रेजल्ट रेल्वे गुरुप डी का मुझे एक्चुरी थोड़ी जानकारी नहीं है इन एक्जाम्स के बारे में ठीक है तो यूपी पी-सी और बी-पी-सी ये तो मैं थोड़ी जानकारी का अभाव रहता है, इसके लिए माफ करना, आपको कोई भाई बता देगा, इसमें से कवार है, तो इसका अंसर क्या होगा, directly or by his subordinate, ठीक है, चलो बड़िया, भारत के कारेपालका का अधियच कोन है, executive head of the कारेपालका, इको पूछ लिया, अब ये परश्ण डारेक्ट पूछा गया है, अब इसका डारेक्ट आंसर दे, बहुत सारे बच्चे इसमें। केंफीस होते हैं आधे बंचे आंसे राश्च्र पत्य आयगे गके प्रदान LM स청 रकार के प्रस्ट में कभी गंफी चुंपूज मत हो नवाए पृत्स मैं कुछ भी नहीं है बारती कार्यपालिका का अध्यच हमेशा राष्ट्रपती होगा अगर वो यहां लिख दे कि बारती कार्यपालिका का वास्तविक अध्यच लिख ले वास्तविक तब आपका अध्यच आंसर होगा प्रयान प्रदान मंत्री तो आपका अंसर ही होगा लेकिन जब सिंपल इंदर नहेते हैं किस अनुच्छेत के तहत एक्जिकीटिव पावर्स ऑप दी यूनियन और वेस्टेड इन दी प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया क्या अंसर होगा को के संगीता कुमारी बताईए प्यम नहीं बेड़ा प्रेजिडेंट उसमें प्यम क्यों संगी कारेपल का सक्ति किस आर्टिकल में बामन में राष्टपती है त्रेपन में कारेपल का सक्तियों के बारे बात करेगी तो आंसर क्या होगा आपका अंसर होगा अगली जो आंसर आप तब दे पाओगे जब आप अगली क्लास कर लोगे तो कल की क्लास में हम पढ़े जानकारी हमेसा क्लास में मिलेगी I'll always try to give my best to your class ठीक है कि best से best में आपको प्रवाड कर सको best से best चीज़ आप जान सके और कल निर्वाचन की पीपीटी होगी निर्वाचन की क्लास होगी अपने आप में होगा होगी एक्चुल में मैं election conduct करूँगा आपके सामने करूँगा और आप देखोगे कि ये भारत के राश्पती कैसे बन गए मेरी किताब बहुत जल्दी आ रही है इसका answer मिल गया नंदला नमीना जी 15-20 दिन थेंक यू एक चीज़ बताना भूल गया कल 26 नवंबर है कल सम्मिदान दिवस है मैं बताना भूल गया आप लोगों को कल क्या है कल सम्मिदान दिवस है सम्मिदान दिवस पर ये सभी और से सभी बैचिस पर आपको 40% आफ मिल रहा है जो मेरे अच्छ जो मेरे UGC नेट पकरा के बैचिस है 40% आफ है और कल सम्मिदान दिवस है तो कल सम्मिदान दिवस पर मैं आपके सामने क्लास लूँगा महती अलग क्लास लूँगा बारत के सम्मिदान की कुछ अंसुल जे पहलो आप बताईए कल आप क्या पढ़ना चाहते आपका क्या मन है आपका मन है तो आप ये बताईए कल आपका क्या मन है आपके अनुसार कार रहे होगा कल सम्मिदान दिवस है तो कल कुछ नई जानकारी आप चाहते हैं एकदम नई जानकारी ये नई जानकारी वाले जो है वो एव दवाएंगे नई जानकारी एकदम नही जानकारी कुछ अलग या आप लोग B, राश्ट पती के Topic को आगे बढ़ाएं अब बताएए कुछ पॉल लगाओ A या B, नही जानकारी या राश्ट पती के Topic को आगे बढ़ाएं, नही जानकारी में भारत के समधान के बारे में कुछ अलग-अलग बातचीत की जाएंगी A, ठीक है और B, आप बताएं कौन सा वाला आपको पसंद है कौन सा वाला A या B में से आप चूज कीजिए क्या चाहते हैं आप लोग A या B में से कैपिटल में दिया करोगे A, B आप पोल में पोल में आसर दे पोल में, पोल में, पोल में सभी विद्यारती अपना उत्र पोल में दे नई जानकारी Sir, ये क्लास OTA के लिए एनफ है होगी, actually मैं से स्था अरे यार, OTA के बेरी मुझ सफिसेंट I have qualified number of times OTA I am qualified serious examines 7 times 7 बार मैंने serious Serious तो करें 3-4 बार पास किया, and मैंने NCC special entry भी दी थी तो OTA मैंने कई बार पास किया है This is sufficient, more than OTA मैंने पास किया, your paper serious का एक दिर मांक से दिखा हुआ Army officer का paper मैंने पास किया है मैंने खुद नहीं serious पास किया है Command Defense Services UPSC का जो exam है सबसे पहले मैंने वही exam पास किया था अपनी life में पहले serious पास किया फिर CEPF पास किया इसारे मैंने खुद ने पास किये इसलिए मैं जब भी class में पढ़ाता हूँ तो अपने इस mindset के according पढ़ाता हूँ मैंने कभी SSC नहीं दिया अस तक जीवन में और न मुझसे qualify होगा न मैंने दिया न मैंने कोई और exam दिया police का, constable का, ठानेदार का, हवलदार का इसे कोई paper ने दिया मैंने मैंने पनी life में सबसे पहला exam दिया UPSC CDS और पास किया उसके बाद दो-तिन बार दिया उसके बाद एक exam CPO मैंने पास किया था 2SSC के exam था लेकि उसमें मैंने पास कर लिया था CPO के बाद मैंने CAPF पास किया stand commandant का exam पर उसके बाद IES दिया, PCS दे रहा हूँ तो ज़्यादा मैंने exam दिया नहीं है उसी level की quality है ठीक है? उसी level की quality है तो आप यह मत मानना quality छोड़ो मैं कोई भी subject पढ़ा हूँ कल को आपको economics पढ़ा हूँ, geography पढ़ा हूँ हर subject का level UPSC का ही level होगा क्योंकि आप जो पढ़ते हो वही पढ़ाते हो मेरी सोची नहीं है मैं सोची नहीं पाता इतना कि मैं और सच है, मैं नहीं पढ़ा सकता है SSC के लिए क्योंकि उस exam की demand अलग है तो CDS के लिए आप भिंदास तरीका से पढ़िए और मैं तो कह रहा हूँ कि CDS बगेरा जो exam आप दे रहे हो मुझसे प्रस्टल गाइडेंस आप लो SSB sir कैसे पास करना है I will extend my help to you people तो आपकी किताब कभारी मार्केट में आज आएगी भाई तो A पर 89% लोगों की जानकारी है कल की class होगी सम्मिधान के एक उस अंसुल जे पहलू कल सभी विद्यारते जुड़िएगा कल सम्मिधान दिवस है और कल की class थोड़ी अलग चलेगी ये class हमारी परशों से continue होगी कल दिन क्या है कल सट्रेडे है तो कल सम्मिधान दिवस बनाएंगे हम सभी सब्सदियम बना दीजिए उपके साथ चाहिए सर कैसे क्या करो ऐसे यादा फोन कर मुझे UPPCS का मैं कुछ प्लान कर रहा हूँ इस बार UPPCS के लिए specific प्लान कर रहा हूँ कि हम 2-3 exam को लेकर प्लान कर रहा है UPPCS और BPSC UPPCS and BPSC BPSC, BPSC मैं पढ़ाता हूँ अनकेड़ी पर तो paid batches में अनकेड़ी पर चल रहा है BPSC का paid batch किसी को लेना है तो हमारे टीम से contact कर लिए 87000 78917 BPSC के लिए संपूर तयारी मैं कर रहा हूँ और बहुत अच्छे notes भी देता हूँ है BPSC के लिए अनकेड़ी में पढ़ाता हूँ है आपको admission कर वा दिए जाएगा discount prices में हम चलते हैं भजन सुनने I have come contact you क्या लिखा है इस बच्चे ने Let's rock sir See you guys Contact number क्या है मैं लिख देता हूँ UPPSC के त्यारी के specific लेके आएंगे मैं अपने experience को पूरा जोड़ूँगा Number वैसे तो comment में चलता रहता है Number वैसे भी हमारा scroller पे चलता रहता है पिर भी आप इस number को याद कर ले 8700078917 KM Pragyya PGT की date कव है बेड़ा बताओ के PGT की date कव है इसकी date कव है डेट नहीं आई न भी मैं इसके लिए भी को सोच रहा हूँ अकेला आदमी क्या करे पर मैं करता हूँ PGT इससे तो आप पढ़ी लो PGT में सबसे बड़ा पार तो सम्मिदान का है सम्मिदान आपका clear हो जाएगा तो आपको क्या ही चाहिए ठीक है चलो बबाय नमस्कार जेहंद कल सम्मिदान दिवस पर क्या पहन किया है कुर्टा पजामा है चलो कल मिलते हैं पर है नमस्कार जेहंद